नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम हैं इस समय सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जहां पर मैं आपके लिए बताने वाला हूं एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी। तो दोस्तों आप सबसे पहले अगर हम आपको स्क्रॉल करके नीचे लेके चलें तो आप सबसे पहले जो देखेंगे लेटेस्ट जॉब में वो है दोस्तों बिहार के युवाओं के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, जिसका इनके लिए बहुत ही ज़्यादा समय से इंतजार था। तो बिहार पुलिस सिपाही कांस्टेबल की, मतलब बिहार की पुलिस में जो है कांस्टेबल की भर्ती निकल चुकी है। तो यहाँ पर दोस्तों हम आपको इस वीडियो में पूरी डिटेल देने वाले हैं, इस भर्ती में आप कैसे अप्लाई कर पाएंगे, आपकी एज लिमिट क्या होगी, आपकी एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगी, आपको किस किस डॉक्यूमेंट्स की जरूरत पड़ेगी, मतलब ए टू जेड रिजल्ट के ए टू जेड डिटेल हम इस भर्ती के बारे में आपको देने वाले हैं। तो वीडियो छोड़कर कहीं मत जाइएगा, वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी, और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो इस पर हम दोस्तों अगर क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ इस तरह से इंटरफेस खुलकर सामने आ जाएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं name of post Bihar police C B C S B C सिपाही कांस्टेबल ऑनलाइन फॉर्म 2020, ठीक है। तो यहाँ पर Bihar police C B C S B C सिपाही कांस्टेबल ऑनलाइन फॉर्म 2020 आ चुके हैं। ये दोस्तों आप पोस्ट अगर देखेंगे तो सबसे पहले ये जो वीडियो आप देख रहे हैं वो हमारे चैनल पर देख रहे हैं, क्योंकि दोस्तों ये जो पोस्ट है वो 3 जुलाई मतलब आज रात को एक बज के उनतीस मिनट पर अपडेट की गई है, ठीक है। तो शॉर्ट इन्फॉर्मेशन में मैं आपके लिए पढ़ के बता देना चाहता हूँ कि Bihar police C S B C home guard has issued advertisement for its sipahi constable recruitment and has asked for online application. Whoever is eligible for this recruitment, who is interested in this recruitment, should first read the full advertisement and apply online only. ठीक है, तो यहाँ पर ओनली दोस्तों ऑनलाइन अप्लाई होगा। तो वीडियो के बारे में आपको पूरी डिटेल के लिए यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दी गई हैं जिसको मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर जो आपकी एप्लीकेशन बिगिन होंगी वो 3 जुलाई 2020 से होंगी, मतलब 3 जुलाई 2020 से आज से लेकर आप 3 अगस्त 2020 तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। लास्ट डेट आपकी दोस्तों जो एग्जाम फ़ी पे करने की है वो 3 अगस्त 2020 ही है। एग्जाम डेट और एडमिट कार्ड आपको जल्दी ही नोटिफाइड कर दिया जाएगा। यहाँ पर दोस्तों बात कर लेते हैं अभी एप्लीकेशन फ़ीस की। तो जनरल, ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए चार सौ पचास रुपये की है एप्लीकेशन फ़ीस, एससी और एसटी के लिए एक सौ बारह रुपये की है, ठीक है। और ये जो एप्लीकेशन फ़ीस है उसके लिए आप debit card, credit card, net banking या फिर एसबीआई ई चालान के थ्रू पे कर सकते हैं।
अभी बात कर लेते हैं यहाँ पर दोस्तों एज लिमिट एज ऑन एक जनवरी 2020। तो एक जनवरी 2020 के लिए आपकी जो एज लिमिट होगी वो होगी आपकी 18 साल से 25 साल के बीच में, ठीक है। मैक्सिमम मिनिमम एज लिमिट आपकी 18 साल, मैक्सिमम एज लिमिट 25 साल। फॉर होमगार्ड 24 से 50 साल। मतलब अगर आप होमगार्ड में हैं और आप bihar police में भर्ती होना चाहते हैं तो आपकी जो एज लिमिट है दोस्तों वो 24 साल से लेकर 50 साल तक होना अनिवार्य है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देना चाहता हूँ कि जो होमगार्ड होते हैं वो पुलिस की तरह ही होते हैं। होमगार्ड डिपार्टमेंट है तो उनके लिए पुलिस में भर्ती होने के लिए कुछ एक्स्ट्रा एज लिमिट दी जाती है, एक्स्ट्रा रिलैक्सेशन दिए जाते हैं। तो इनके लिए दोस्तों जो एज लिमिट है वो 24 से 50 साल है, ओके। वैसे ओनली सिविलियंस के जो है, जो बिल्कुल फ्रेशर कैंडिडेट्स होंगे उनके लिए 18 से 25 साल है। यहाँ पर एक एक दो हज़ार बीस के लिए आपकी एज लिमिट 18 से 25 साल होना अनिवार्य है। उसके बाद में दोस्तों पोस्ट नेम है सिपाही कांस्टेबल इन होमगार्ड, ठीक है। तो सिपाही कांस्टेबल इन होमगार्ड यहाँ पर आपकी पोस्ट नेम है और टोटल पोस्ट है यहाँ पर आपकी पाँच सौ इक्यावन। एलिजिबिलिटी आपकी क्या होगी दोस्तों वो मैं आपको बता दूँ। एलिजिबिलिटी होगी आपकी ट्वेल्थ पास, मतलब टेन प्लस टू यानी कि intermediate exam in any recognise board in India, मतलब आपको किसी भी बोर्ड से इंडिया के ट्वेल्थ पास होना अनिवार्य होगा। यहाँ पर दोस्तों कुछ कैटेगरी वाइज वैकेंसीज की डिटेल्स दी हुई है, वो भी मैं आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो यहाँ पर जो पोस्ट नेम है वो कांस्टेबल सिपाही है, कैटेगरी होमगार्ड और फ्रेशर है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों जनरल के लिए 121 पोस्ट होमगार्ड्स के लिए हैं और फ्रेशर्स के लिए 99 पोस्ट हैं। ईडब्ल्यूएस के लिए 30 और 25 हैं। उसके बाद में बीसी के लिए 36 और 28 हैं। ईबीसी के लिए चौवन और सैंतालीस पोस्ट हैं और बीसी फीमेल के लिए 9 और 8 पोस्ट हैं। एससी के लिए 48 और 40, एसटी के लिए 3 और 3 टोटल हैं दोस्तों। यहाँ पर जो पोस्ट वो 301 हैं होमगार्ड्स के लिए और फ्रेशर्स के लिए हैं 250 पोस्ट। मतलब यहाँ पर जो 301 पोस्ट हैं वो होमगार्ड के कैंडिडेट्स इसमें भर्ती किए जाएंगे और जो फ्रेशर्स हैं वो 250 भर्ती किए जाएंगे। उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर कुछ आपकी फिजिकल एलिजिबिलिटी की बात कर लेते हैं। कैटेगरी जो है आपकी वो हम आपको बता देना चाहते हैं। हाइट होगी आपकी जनरल और ओबीसी वालों के लिए एक सौ पैंसठ सेंटीमीटर और एससी एसटी के लिए 160 सेंटीमीटर और ईबीसी के लिए एक सौ बासठ सेंटीमीटर, ठीक है। वहीं दोस्तों जनरल की जो फीमेल्स होंगी उनके लिए, मतलब फीमेल किसी भी कास्ट की हो उनके लिए 155 सेंटीमीटर हाइट अनिवार्य होगी। उसके बाद में चेस्ट दोस्तों यहाँ पर बात करें तो चेस्ट आपका जनरल और ओबीसी का इक्यासी से छियासी होगा। उसके बाद में एससी एसटी का 79 to 84 centimetre and EBC का 81 टू 86 सेंटीमीटर।
फीमेल के लिए यहाँ पर चेस्ट की कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं होगी। उसके बाद में दोस्तों रनिंग होगी आपके यहाँ पर 1.6 किलोमीटर इन 6 मिनट, मतलब 6 मिनट में आपके लिए 1600 मीटर की रनिंग पास करनी होगी मेल कैंडिडेट्स के लिए, और फीमेल कैंडिडेट्स के लिए 1 किलोमीटर की रनिंग 5 किलोमीटर में पूरी करनी होगी 5 मिनट में। यहाँ पर दोस्तों उसके बाद में आपका हाई जंप होगी जो कि आपको 4 फीट करनी होगी मेल के लिए और 3 फीट करनी होगी फीमेल के लिए। उसके बाद में दोस्तों आपका होगा गोला फेंक, तो 16 पॉइंट का गोला होगा जो कि आपको 16 फीट फेंकना होगा, ठीक है। और इसके लिए आपको 3 चांस दिए जाएंगे। और वही फीमेल के लिए 12 पॉइंट का गोला होगा दोस्तों, 12 फीट फेंकना होगा, इनके लिए भी 3 चांस दिए होंगे। How to fill form, तो यहाँ पर दोस्तों दिया गया है कि आप इस फॉर्म के लिए कैसे फिलअप कर पाएंगे। तो इसके लिए दोस्तों मैं कल एक नई वीडियो लेकर आऊँगा, तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। आज की वीडियो में मैंने आपके लिए क्वालिफिकेशन और इस भर्ती के बारे में पूरी डिटेल दी है, और कल की वीडियो में इस भर्ती में आप अप्लाई कैसे कर पाएंगे वो मैं आपके लिए पूरी वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा। तो आपको आज अप्लाई करने की कोई ज़रूरत नहीं है आपके लिए दोस्तों, अभी एक महीना पड़ा हुआ है, तब तक आप क्या है अपने डॉक्यूमेंट्स वगैरह तैयार रखिए। कल मेरे चैनल पर एक वीडियो आएगी जिसमें मैं आपके लिए स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। तो अप्लाई करने के लिए आप सरकारी रिजल्ट की ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आके यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन के सामने जो क्लिक है लिखा हुआ है इस पर आप क्लिक करेंगे तो आप जो है इस भर्ती में अप्लाई कर पाएंगे। उसके बाद में अगर आपके लिए नोटिफिकेशन पढ़ना है तो आप यहाँ पर क्लिक कर दें, क्लिक नोटिफिकेशन में, तो आप क्लिक नोटिफिकेशन में आप पूरी नोटिफिकेशन पढ़ लेंगे। ऑफिशियल वेबसाइट पर अगर आपको जाना है तो आप यहाँ पर क्लिक करें तो आप पहुँच जाएंगे bihar police की ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और दिखा देना चाहता हूँ कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है उसमें भी मैं आपके लिए ये दिखा देना चाहता हूँ, apply online for the post of सिपाही फॉर बिहार होमगार्ड, ठीक है। इस पर हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने दोस्तों जो है वो पूरी ऑफिशियल नोटिफिकेशन खुलकर सामने आ जाएगी। ये देखिए दोस्तों, मैंने आपके लिए प्रूफ के साथ में दिखा दिया है कि बिहार की जो पुलिस में है वो 551 पदों के लिए भर्ती निकल चुकी है, ठीक है। तो ये है वो ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि आपके भर्ती के संबंधित है, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और हमारे YouTube channel ShivaOnlineClasses को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपने वीडियो को लाइक किया होगा, वीडियो को शेयर किया होगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर किया होगा। तो चलिए दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।